हेले दोस्तों अगर आपके अकाउंट को टंपरेरी लोक कर दिया गया है इस्टेगराम का अकाउंट है आपके इस्टेगराम की जो आईडी है उसको टंपरेरी लोक कर दिया गया है इस्टेगराम की तरफ से आपने यहाँ पर किसी third party application का use किया था जिस वज़े से आपके account को यहाँ पर temporary lock कर दिया गया है Selfie verification करके आप उसको recover करना चाहते हो लेकिन वहाँ पर आपको problem आ रही है दो तरह की problem को काफी person को face करना पड़ रहा है कुछ problems तो इस तरह की आ रही है कि जैसे ही वह selfie verification करते हैं और अपनी email ID डालते हैं तो email ID डालने के बाद में महाँ पर automatically selfie done का option आ जाता है कुछ इस तरह का selfie verification भी नहीं करते हैं और उसके बाद bद यहाँ पर selfie verification done का option आ जाता है कि selfie verification आपकी complete हो गई है और उसके बाद में हमारी email पर कोई भी email नहीं आता है तो एक तो ये problem है और दूसरी problem ये है जैसे हम selfie verification करते हैं अपनी email ID डालते हैं और next पर click करते हैं तो वहाँ पर camera हमारा open होना चाहिए लेकिन वहाँ पर हमारा black page और white page आ जाता है यानि के blank page show हो जाता है white page show हो जाता है और white हो जाती है पूरी screen किसी की black हो जाती है तो इस तरह की भी problem है ये दोनो problem हा रही है कुछ लोगों को जो ना यहाँ पर white और black screen show हो जाती है email ID डालने के बाद में और कुछ लोगों को यहाँ पर automatically done का options हो जाता है कुछ इस तरह का तो guys काफी person की ये दो problem है selfie verification करते time उनको face करना पढ़ रहा है तो दोनों का तरीका मैं बताऊंगा कि किस तरह से इन दोनों problem को आपको solve करना है वीडियो को skip करके नहीं देखना है आपको वीडियो को end तक देखना है तो guys अगर आपको done वाली problem आ रही है नहीं होगी जब आप 48 घंटे पूरे वेट कर लेंगे उसके बाद में अपनी selfie verification को फिर से करेंगे तो आपको ये वाली problem नहीं आएगी camera का option आपका खुल जाएगा और उसके बाद में आप यहाँ पर अपनी selfie verification को करेंगे और जिस application के अंदर आप selfie verification कर रहे हैं उस application को update करके तब selfie verification करना और phone को एक बार on off कर लेना तब selfie verification करना 48 घंटे के बाद में तो आपकी ये जो done वाली problem है automatically ये fix हो जाएगी अब बात करते हैं दूसरी वाली problem की जिसके अंदर आपको blank page show हो जाता है email ID डालने के बाद में camera का option नहीं खुलता है अब यहाँ पर आप यहाँ पर क्या करेंगे आपको phone change करना होगा किसी दूसरे phone से आपको ये काम करना होगा अगर एक phone से आपकी यहाँ पर ये problem आ रही है तो आप किसी दूसरे phone से तीसरे phone से ऐसे दो तीन phone ट्राइ करेंगे और उनमें अपना काम करेंगे क्योंकि काफी person जो इस शग्राम पर मैं जिनकी help करता हूँ वो कहते हैं कि हमारी blank page हो रहा है तो मैं तभी उनसे कहता हूँ कि आप किसी दोस्त के phone से, मम्मी के phone से, पापा के phone से भीया के phone से try कर सकते हैं तो जैसे ही वो किसी दूसरे phone से try करते हैं तो उनकी problem fix हो जाती है तो इसी तरह से आपको phone change करके अपने यहाँ पर selfie verification को करना है तो आपको phone change करके अपनी selfie verification को करना है और फिर आपकी ना दूसरे phone के अंदर Selfie verification successfully complete हो जाएगी blank page वाली problem आपको यहाँ पर फिर नहीं आएगी तो इस तरह से आप इन process को follow करके अपनी ID को recover कर सकते हो Selfie verification करके I hope कि आपको यह वीडियो अच्छी लगएगा आपको पसंद आएगे तो इसको like करें, share करें मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में